दोस्तो आजम जानेंगे कैसे अनुखी मचली के बारे में जो केवल अपने नाम सही पुरी दुनिया में पहुचाने जाती है तो दोस्तो आजम जानेंगे ट्रैपोड फिश के बारे में ट्रैपोड फिश जो एक बैंतिक फिश का नमूना है मतलब वो प्राणी जु समन्दर के फर्स्ट पर रहते और ट्रैप्भॉड फिष परे दुनिया में पैसिफिक, इंडियन और अट्लान्टिक कोषिन के आपटर पाये जरते और ट्रैप्भॉड फिष एक मासाहरी प्राणी जो जिल्फ मास सकाई सेवन करते और ट्राइपट फिश ज्यादे तर स्रिम्स, स्मॉल फिश और क्रस्टिशन को कंजूम करते हैं ट्राइपट फिश को स्टिल्क ओल्टर के नाम से भी पहचान जाता है क्योंकि उसके लंबे स्ट्रक्चर जो से समंदर की फर्स पर चलने में काम आता है और जब ट्राइपट फिश एक जगह पर स्तिर खड़ी रहती है तो उसे देखके ऐसा लगता है कि वह एक ट्राइपट है और यही कारण है कि इसे ट्राइपट फिश नाम दिया गया है वग्यानिकों के अनुसार ट्राइपट फिश एक हर्माफ्रोडट एनिमल है बहप राणी जो दोनों प्रकार के रिप्रेड़क्टिय ओर्गन को प्रोसेस करते हैं और फीमेल ट्राइपट फिश इसे मैटिंग के समय कोई पार्ट नम मिलने पर वह सेल्फ रिप्रिडूस करते हैं और वेग्यानिकों के अनुसार ट्राइपट फिश एक सॉलेटर ही अनिमल मतलब वह प्राणी जपनों जीवन अक्यले ही पिताना पसंद करते हैं और ट्राइपट फिश के लंबाई तक्रिबन 14 इंसे भी अधिक हो सकते हैं और समुंदरों में ट्राइपट फिश के जीवन काल बताया नहीं जा सकता दोस्तों इस वीडियो को समय देने के लिए धन्यवाद अगर आप इसी तरसे अनिमल्स के बारे में जानकारी प्राप्तिना चाहते हो तो आप आप हमार चैनल को सब्स्राइब पर लिए सकते हैं तक कि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकते हैं क्योंकि हम इसी तरसे अनिमल्स के बारे में जानकारी देखते रखो और यार वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और येस फ्रेंड्स थैंक्स वर वाचिंग दे वीडियो